Monitor. Monitor computer द्वारा उत्पन्न जानकारी को प्रदर्शित करता है। यह एक उपकरण है जो कि एक केबल के माध्यम से जानकारी के स्रोत जैसे कि एक mother board से जुड़ा है। Monitor को विजुअल डिस्प्ले यूनिट के रूप में भी जाना जाता है। Computer monitor का प्रयोग चित्र, वीडियो और डॉक्यूमेंट्स को देखने के लिए किया जाता है। यह सीपीयू से जानकारी पहुंचाता है। Monitors cathode ray tube, liquid crystal display, plasma, light emitting diode और organic light emitting diode display हो सकता है। मॉनिटर्स विभिन्न आकारों में आते हैं। नवीनतम टेक्नोलॉजी और इनोवेशन से डिस्प्ले की गुणवत्ता और monitor के कामकाज में सुधार हुआ है। अच्छे डिस्प्ले के साथ एडवांस्ड प्रकार के monitor यूज़र के लिए एक बेहतर अनुभव प्रदान करते हैं। सीआरटी का सबसे पहला वर्जन वर्ष अठारह में किया गया था। यह फर्डिनेंड ब्राउन नाम के एक जर्मन भौतिक शास्त्री द्वारा आविष्कार किया गया था। इसे ब्राउन ट्यूब के नाम से भी बुलाया जाता था। यह कोल्ड कैथोड डायोड का उपयोग कर बनाया गया था, जो क्रूक्स ट्यूब का संशोधन था, जिसमें फास्फर कोटेड स्क्रीन का उपयोग किया गया था। Monitor की विशेषताएँ। Monitor की विभिन्न विशेषताएँ हैं जो उनकी गुणवत्ता का निर्धारण करते हैं। वे हैं size, resolution, bandwidth, refresh rate, interlacing, dot प्रति inch, dot pitch, convergence. Size यह monitor के डायगोनल साइज़ को दर्शाता है। यह एक वर्टेक्स से डायगोनली विपरीत वर्टेक्स तक मापा जाता है। रेजोल्यूशन यह पिक्सल पैकिंग का घनत्व है। मॉनिटर्स स्क्रीन को लाखों पिक्सेल्स में विभाजित करता है, जो कि रोज और कॉलम्स में व्यवस्थित होते हैं। Monitor के डिस्प्ले की गुणवत्ता काफ़ी हद तक अपने रेजोल्यूशन पर निर्भर करती है। रंगीन monitor पर प्रत्येक पिक्सल के तीन डॉट्स होते हैं, लाल, हरे और नीले। बैंडविड्थ यह डाटा की मात्रा को दर्शाता है जो दिए गए अवधि में ट्रांसमिट किया जा सकता है। यह डिजिटल उपकरणों के लिए बिट्स या बाइट्स प्रति सेकंड में व्यक्त किया जाता है और एनालॉग डिवाइसेस के लिए हर्ट्ज में। रिफ्रेश रेट मॉनिटर्स को प्रति सेकंड कई बार रिफ्रेश करना पड़ता है। रिफ्रेश रेट हर्ट्ज में मापा जाता है। जब monitor तेज़ी से रिफ्रेश होते हैं, तब ये कम बार के लिए फ्लिकर करते हैं। इंटरलेसिंग यह एक चित्र की स्कैनिंग की तकनीक है, जिसमें एक समय में एक लाइन की स्कैनिंग करने के बजाय प्रत्येक पास में अल्टरनेट लाइंस की स्कैनिंग करता है। यह बैंडविड्थ नीचे रखता है। नवीनतम टेक्नोलॉजी के आगमन के साथ अधिकतर monitor इन दिनों नॉन इंटरलेस हैं। डॉट प्रति इंच।
इसकी गणना ऑन स्क्रीन चित्र के शार्पनेस को मापने के लिए की जाती है। यह दो कारकों पर निर्भर करता है, अर्थात रेजोल्यूशन और चित्र का साइज़। डॉट पिच यह डिस्प्ले स्क्रीन पर प्रत्येक पिक्सल के बीच वर्टिकल दूरी की माप है। यह मिलीमीटर में मापा जाता है। यह उन विशेषताओं में से एक है जो कि monitor की गुणवत्ता का निर्धारण करती है। कन्वर्जेंस यह स्क्रीन पर दिखाई देने वाले हर एक पिक्सल की शार्पनेस को दर्शाता है। प्रत्येक पिक्सल तीन डॉट्स से बना है। ये डॉट्स लाल, नीले और हरे रंग के होते हैं। अगर यह बिंदु बुरी तरह से कन्वर्ज होते हैं तो पिक्सल स्क्रीन पर धुंधली दिखाई देती है।